नमस्कार, आप देख रहे हैं khabar media. दोस्तों, सुशांत सिंह राजपूत को इसको लेकर एक सबसे बड़ी खबर निकल कर आ रही है। जी हां, आपको बता दें कि सुशांत सिंह राजपूत ड्रग्स केस में एनसीबी की ताबड़तोड़ कार्रवाई, तीन दिन में ही चार मुजरिमों को कर लिया गया है गिरफ्तार। दोस्तों, सुशांत सिंह राजपूत के साथ क्या हुआ था ये तो अभी भी नहीं पता चल पाया, लेकिन वहीं ड्रग्स केस में एक बार फिर से कुछ ऐसे लोग पकड़ाए हैं जो कि सुशांत सिंह राजपूत को जानबूझ करके ड्रग्स देने की कोशिश कर रहे थे। जी हां, आप सभी ने देखा होगा कि सुशांत सिंह राजपूत को ड्रग्स का लती बाद में कहा जाने लग गया था और बहुत सारे लोगों ने सुशांत सिंह राजपूत पर इस तरह के आरोप लगा दिए थे कि सुशांत सिंह राजपूत एक नशेड़ी था। लेकिन आपको बता दें कि एनसीबी ने इसके पीछे की सारी सच्चाई लोगों के सामने ला दी है और एनसीबी ने बताया कि आखिर सुशांत सिंह राजपूत को किस तरह से चोरी छुपके से ड्रग्स दिया जाता था। दोस्तों, सुशांत सिंह राजपूत केस में नारकोटिक्स कंट्रोल यानी कि एनसीबी लगातार जांच कर रही है। एनसीबी ने कार्रवाई करते हुए बीती रात दो लोगों को गिरफ्तार किया है। बॉलीवुड ड्रग्स केस की चपेट में आई अभी तक कई बॉलीवुड के बड़े चेहरे दिख चुके हैं। अब जांच एजेंसी ने सेलिब्रिटी मैनेजर राहिला फर्नीचर वाला और बिजनेसमैन करण सजनानी को भी गिरफ्तार कर लिया है। जी हां, आपको बता दें कि ये दोनों बहुत ही ज़्यादा शातिर और काफ़ी बड़े लोग माने जाते हैं। एनसीबी ने गुरुवार को दोनों को पूछताछ के लिए हिरासत में ले लिया। सुशांत सिंह केस में ड्रग्स केस को लेकर इन दोनों को अब गिरफ्तार किया गया है। इसके अलावा गुरुवार को एक अन्य ड्रग्स पेडलर की भी गिरफ्तारी हुई थी और आपको बता दें कि ये जितनी भी गिरफ्तारी हो रही है ये सीधे-सीधे सुशांत सिंह राजपूत केस से इसका लिंक माना जा रहा है। और ऐसा हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि सुशांत सिंह राजपूत के साथ अगर बड़ी घटना ना हुई होती तो ये तमाम जो ड्रग्स पेडलर हैं और इसके साथ-साथ बॉलीवुड के कुछ ऐसे लोग हैं जो कि काफ़ी शातिर हैं और अभी तक छुपे हुए थे, उनकी भी गिरफ्तारी होना तय नहीं थी। आपको बता दें, एनसीबी अधिकारी ने बताया है कि जगताप सिंह आनंद नाम के एक व्यक्ति को गिरफ्तार किया गया है। जगताप का संबंध कमरजीत सिंह से है, जो कि पहले ही ड्रग्स पैडलिंग केस में गिरफ्तार हो चुका है। अधिकारी ने कहा है कि नारकोटिक्स नियंत्रण ब्यूरो ने सुशांत सिंह राजपूत ड्रग्स केस में जगताप सिंह आनंद को गिरफ्तार किया है। उसका संबंध एक अन्य आरोपी कमरजीत सिंह। दोस्तों, करण सजनानी पर आरोप है कि उसने अनुज केसवानी को ड्रग्स बेचा है। सुशांत ड्रग्स केस में अनुज को पहले ही गिरफ्तार किया जा चुका है। वहीं करण की महिला मित्र राहिला पर आरोप है कि वह ड्रग्स कारोबार की साजिश में शामिल हैं और उसे संरक्षण भी दिया है। बीते दिनों ही एनसीबी ने सुशांत सिंह राजपूत केस में चार लोगों की गिरफ्तारी की है। इनमें से एक सबसे शातिर अपराधी ऋषिकेश पवार भी शामिल है। आपको बता दें कि ऋषिकेश पवार पर सुशांत सिंह राजपूत को ड्रग्स देने का सीधे-सीधे आरोप लगा है। वह अभिनेता का पूर्व असिस्टेंट डायरेक्टर था और इसी का फायदा उठाते हुए वो सुशांत सिंह राजपूत के बेहद पहले तो करीब गया और उसके बाद उसने धीरे-धीरे करके सुशांत सिंह राजपूत को ड्रग्स की लत लगाने की कोशिश की और जब शायद सुशांत सिंह राजपूत को इसके बारे में पता चला तो सुशांत सिंह राजपूत ने इसको धक्के देकर अपने काम से निकाल दिया था। लेकिन बावजूद इसके ये सुशांत सिंह राजपूत से दूर होकर भी दूर नहीं था। हालांकि इसके आगे की जांच में सब कुछ खुलासा हो पाएगा कि आखिर ऋषिकेश पवार किस तरह से सुशांत सिंह राजपूत के साथ एक बड़ा ड्रग्स की सप्लाई कर रहा था और सुशांत सिंह राजपूत को कैसे उसने ड्रग्स की लती बनाने का पूरा कोशिश किया था। लेकिन एनसीबी ने जिस तरह से अभी दो बड़ी गिरफ्तारियां एक बार फिर से की है, वो रियल में ही आने वाले दिनों में इस केस के कई पत्ते खोलने वाली है। तो यही था वीडियो में। वीडियो को लाइक करना, इसे और लोगों के साथ शेयर करना और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।